हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल GPAT DISCUSSION CENTER पे। जी हाँ, फार्मासिस्ट की जो मैराथन सीरीज चल रही है आपकी, आपके अलग-अलग फार्मासिस्ट एग्जाम के लिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, उसी सीरीज को आगे हम आज बढ़ाने वाले हैं। जी हाँ, ये आपकी मैराथन सीरीज हर प्रकार के फार्मासिस्ट एग्जाम, एमपी फार्मासिस्ट हो, हरियाणा pharmacist, railway, SSC, SIC, AIIMS, NHM, ISRO, sepoy, SECL, NCL, NTPC से लेकर के एसबीआई के अंदर, हॉस्पिटल के अंदर या स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट, जितनी भी प्रकार की फार्मासिस्ट के एग्जाम होंगे सभी एग्जाम में ये कंप्लीट आपके सिलेबस का मैराथन सीरीज चल रहा है। तो कोशिश ये कीजिए सारे सब्जेक्ट को यहाँ पे आप अटेम्प्ट कीजिए, सारे सब्जेक्ट को सॉल्व कीजिए, जिससे कि आपके फार्मासिस्ट एग्जाम की तैयारी अच्छी हो सके। उसी कड़ी में आज का जो हमारा सब्जेक्ट होने वाला है, जी हाँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मास्यूटिक सब्जेक्ट। फार्मास्यूटिक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके लगभग हर एक टॉपिक से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं। तो उसी फार्मासिस्ट एग्जाम में हम क्या देख रहे हैं, फार्मास्यूटिक सब्जेक्ट का आज हमारा जो टॉपिक होगा टैबलेट पार्ट टू। इससे पहले हमने टैबलेट का पार्ट वन वाला एमसीक्यू सीरीज करा दिया है, उसको आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो या वीडियो सेक्शन में जाके देख सकते हो, आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ अदर सब्जेक्ट का भी मिल जाएगा। तो टैबलेट से रिलेटेड ये पार्ट टू वाला होने वाला है। देखते हैं किस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं या आने वाले एग्जाम में किस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं। चलिए पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी कॉन्सेप्ट, कोई भी एक्सप्लेनेशन मिस ना होने पाए। चलिए स्टार्ट कर देते हैं। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है, पूछा कहाँ गया है, केरला फार्मासिस्ट 2021 फेज टू का क्वेश्चन है। पूछा गया है कि unequal distribution of colour on a coloured tablet is known as. जी हाँ, कोई कलर्ड टैबलेट है, उस पे जो कलर है उसका अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है, अच्छे तरीके से कलर वहां पे लगा नहीं है, डिस्ट्रीब्यूट नहीं है, तो उसी unequal distribution of colour on colour tablet को क्या बोलेंगे हम? कैपिंग बोलेंगे, लैमिनेशन बोलेंगे, मॉटलिंग बोलेंगे या पिकिंग बोलेंगे। देखिए कैपिंग उसे बोलते हैं जब हमारा टैबलेट का पार्शियल या फुली क्या हो जाता है, वहां पे जो हमारा क्राउन होता है टैबलेट का दो भागों में बढ़ जाता है या सेपरेशन हो जाता है, तो उसे हम कैपिंग बोलेंगे। लैमिनेशन क्या होता है कि जब टैबलेट दो अलग-अलग भागों में बट जाए, टूट जाए, तो उसे हम लैमिनेशन बोलेंगे। पिकिंग क्या बोलेंगे, जब टैबलेट स्टिक हो जाए, डाई वॉल से हमारा जुड़ जाए या वहां से चिपक जाए, तो उसे पिकिंग बोलेंगे। जब बात आती है अनइक्वल कलर डिस्ट्रीब्यूशन का, तो उसे हम बोलते हैं उस वर्ड को मॉटलिंग। क्या बोलेंगे डियर? ऑप्शन यहाँ पे राइट होगा मॉटलिंग। मॉटलिंग हमारा अनइक्वल कलर डिस्ट्रीब्यूशन होता है। जी हाँ, आप यहाँ पे देख सकते हो मॉटलिंग क्या होता है, अनइक्वल डिसोल्यूशन होता है, डिस्ट्रीब्यूशन होता है कलर का टैबलेट पे। अलग अलग कैपिंग क्या होता है, पार्शियल कंप्लीट सेपरेशन होता है टैबलेट क्राउन का। लैमिनेशन दो डिस्टिंक्ट लेयर में जब सेपरेशन हो जाता है। पिकिंग हमारा पंचेस से हमारा जब एडहेयर हो जाता है। इसी तरीके से डबल कंप्रेशन, चिपिंग, अलग अलग हमारे टैबलेट के डिफेक्ट यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। उनके कॉज क्या है, कॉज से भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो आप इस टेबल को नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, ये आपका हमीरपुर फार्मासिस्ट 2021 में पूछा गया है डियर। क्या पूछा गया है?
Weight variation in tablet processing is caused by all of the following except one. जी हाँ, जो हमारे टैबलेट बना रहे हो, टैबलेट बनाने के दौरान जो वेट वेरिएशन हो रहा है, कोई टैबलेट इतने ग्राम का है, कोई टैबलेट जैसे एक ग्राम का है, कोई टैबलेट एक दशमलव पाँच ग्राम, कोई दो ग्राम, कोई तीन ग्राम, तो जो वेट वेरिएशन हो रहा है ना टैबलेट को बनाते वक्त, किन किन कारणों से होता है, उस कारण, तीन कारण हमारे यहाँ है, एक एक्सेप्शन है, उसी एक्सेप्शन को यहाँ पे चूज करना है। चलिए, non uniform granule size distribution. भैया अगर टैबलेट में ग्रेन्यूल का साइज नॉन यूनिफॉर्म हो, मतलब कोई बड़ा हो कोई छोटा हो, तो जाहिर सी बात है कि टैबलेट कोई ज्यादा ग्राम का होगा कोई कम ग्राम का होगा, तो ये तो कारण होता है। यहाँ पे है ना कि भैया क्या क्या कॉजेज है, है ना, टैबलेट के हमारा वेट वेरिएशन का। तो भैया नॉन यूनिफॉर्म जो ग्रेन्यूल साइज का डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो तो कारण होता है, एक्सेप्शन यहाँ पे पूछा है, ध्यान देना है, तो ये तो कारण होता है। पुअर फ्लो ऑफ ग्रेन्यूल, भैया जब आप पंचिंग हो रही है तो ग्रेन्यूल का फ्लो ही पुअर है, कम ज्यादा फ्लो हो रहा है, तो जाहिर सी बात है हर टैबलेट में वेट यूनिफॉर्मिटी तो नहीं आएगी, तो ये भी कारण हो जाता है। फिर हायर स्पीड ऑफ टरेट और लास्ट में है प्रेजेंस ऑफ एक्सेसिव फाइंस। सही बात है कि बहुत ज्यादा महीन पाउडर भी प्रेजेंट होगा तब भी वेट वेरिएशन हो जाएगा। तो भैया वेट वेरिएशन इससे भी हो रहा है, इससे भी हो रहा है और इससे भी हो रहा है, लेकिन एक्सेप्शन यहाँ पे एक वर्ड यहाँ पे देख लो, higher speed of turret. Turret क्या होता है कि जो हमारे पंचेस डाई को होल्ड करता है, तो उसका जो हमारा स्पीड होगा उससे वेट वेरिएशन का कोई लेना देना नहीं है। तो यहाँ पे एक्सेप्शन पूछा था तो एक्सेप्शन में यही आ जाएगा भैया कि जो टरेट का हायर स्पीड होगा इसके हायर लोअर स्पीड से कोई भी फर्क नहीं पड़ता है आपके वेट वेरिएशन ऑफ टैबलेट पे। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो भैया कि रीजन वेट वेरिएशन क्या हो सकता है, ग्रेन्यूल का poor flow, non uniform particle size distribution और एक्सेसिव फाइन की प्रेजेंस के कारण। लेकिन टरेट का हमारा जो पोजीशन स्पीड से हमारा कोई लेना देना नहीं होता है, खासकर वेट वेरिएशन के अंतर्गत। क्लियर है डियर? चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है Baba Farid university of health sciences pharmacist 2022 का ही क्वेश्चन है, पूछा गया है which of the following is not a tablet defect. भैया नॉट आ जाए, एक्सेप्ट आ जाए, बहुत ध्यान से क्वेश्चन करना है। यहाँ पे कौन सा टैबलेट डिफेक्ट नहीं है? देखिए चिपिंग भी टैबलेट डिफेक्ट होता है, स्टिकिंग भी टैबलेट डिफेक्ट होता है, अभी हमने पहले क्वेश्चन के टेबल में ही देखा था, और डबल कंप्रेशन डबल इंप्रेशन भी होता है। लेकिन फेज इन्वर्जन तो भैया इमल्सन वगैरह का होता है ना, इमल्सन की इनस्टेबिलिटी। तो भैया टैबलेट का डिफेक्ट कौन सा नहीं पूछा है, तो नॉट पूछा है, तो फेज इन्वर्जन हमारा डिफेक्ट नहीं होता। बाकी आपका देख सकते हो चिपिंग हुआ, पिकिंग हुआ, मॉडलिंग हुआ, डबल इंप्रेशन हुआ, कैपिंग हुआ, ये सब टैबलेट के डिफेक्ट होते हैं। फेज इन्वर्जन इमल्सन से रिलेटेड है। क्लियर है डियर? आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन भी केरला फार्मासिस्ट 2022 में पूछा गया है। पूछा गया है which test is perform to assess the ability of the tablet to withstand abrasion in the packaging, handling and transportation. जी हाँ, जब भैया टैबलेट का पैकेजिंग हो रहा है, हैंडलिंग की जा रही है, ट्रांसपोर्टेशन किया जा रहा है, तो कौन सा टेस्ट परफॉर्म किया जाएगा कि टैबलेट हमारा हैंडलिंग, प्रोसेसिंग और प्रोसेसिंग को विथ स्टैंड उसके साथ खरा उतरे, मतलब उसका अब्रेजन ना हो, क्षरण ना हो, बोले तो क्षरण ना हो टैबलेट के अंदर। तो कौन सा टेस्ट हम परफॉर्म करते हैं डियर? हार्डनेस, फ्राइबिलिटी, डिसइंटीग्रेशन या डिसोल्यूशन। भैया टैबलेट जो हमारा ट्रांसपोर्टेशन के दौरान, हैंडलिंग के दौरान, पैकेजिंग के दौरान जो टैबलेट का कुछ अमाउंट हमारा ये सब एक्टिविटी के दौरान जो झड़ जाता है, क्षरण होता है, अब्रेजन होता है, उसको हम फ्राइबिलिटी टेस्टर, रोचे फ्राइबिलिटर के द्वारा ही तो हम टेस्ट करते थे। तो यहाँ पे इस टेस्ट का नाम होगा फ्राइबिलिटी टेस्ट। जी हाँ, क्या टेस्ट होगा? फ्राइबिलिटी टेस्ट होगा कि भैया टैबलेट विथ स्टैंड कर रहा है शॉक से, है ना, उसके शिपिंग के दौरान, मैन्युफैक्चरिंग के दौरान, उसे हम फ्राइबिलिटी टेस्ट बोलेंगे, रोचे फ्राइबिलिटर, है ना। पच्चीस पच्चीस हमारा राउंड इंटू फोर होगा, हंड्रेड आरपीएम पे हमारा ये घूमेगा। कितना टैबलेट पहले इनिशियल वेट कर लोगे, फिर झड़ने के बाद अब्रेजन के बाद कितना हुआ उसको वेट कर लोगे, तो पता चल जाएगा कि इतना अब्रेजन कितने परसेंट हो रहा है। क्लियर है डियर? चलिए आगे चलते हैं। अगला question Himachal Pradesh staff selection commission 2022 pharmacist का क्वेश्चन है। पूछा गया dear, test measuring the rate and extent of solution formation from a given dosage form. जी हाँ, ऐसा टेस्ट जो मेजर करता है रेट और एक्सटेंट ऑफ सॉल्यूशन फॉर्मेशन, जो कि कहां से फॉर्म हो रहा है, किसी डोजेज फॉर्म से। जी हाँ, किसी डोजेज फॉर्म से जो rate and extent of solution हमारा फॉर्म हो रहा है, तो वो हमारा क्या कहलाएगा, डिसइंटीग्रेशन टेस्ट कहलाएगा, डिसोल्यूशन टेस्ट, फ्राइबिलिटी या कंटेंट यूनिफॉर्मिटी। भैया देखिए, हमारे किसी भी डोजेज फॉर्म से कितना अमाउंट कितने मिनट में डिसॉल्व हो रहा है उसे ही तो हम बोलेंगे, तो वो हमारा सिंपली कौन सा टेस्ट बोला जाएगा डियर, डिसोल्यूशन टेस्ट बोला जाएगा। कौन सा टेस्ट? डिसोल्यूशन टेस्ट यहाँ पे राइट होगा कि भैया डिसोल्यूशन टेस्ट मेजर करता है कि जो एक्सटेंट है, रेट है सोल्यूशन का, फॉर्मेशन का, कहां से, किसी भी डोजेस फॉर्म से, जैसे टैबलेट से, कैप्सूल से, ऑइंटमेंट से, कितना हमारा सोल्यूशन में आ रहा है, कितने रेट से कितना अमाउंट। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा ये भी है, Himachal Pradesh staff selection commission 2022 का क्वेश्चन है डियर। पूछा गया है the aperture size of stainless steel mesh in the disintegration test apparatus. जी हाँ, डिसइंटीग्रेशन टेस्ट अपरेटस में जो मेश होता है उसका अपर्चर साइज कितना होगा, 0.615 प्लस माइनस 0.045 मिलीमीटर या 1 प्लस माइनस 0.2 मिलीमीटर या 2 प्लस माइनस 0.2 मिलीमीटर या 2 प्लस माइनस 1 मिलीमीटर। ठीक है, तो भैया जो हमारे डीटी यानी डिसइंटीग्रेशन टेस्ट में जो स्टेनलेस स्टील का जो मेश साइज होगा वो आपका 2.0 प्लस माइनस 0.2 मिलीमीटर होना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो कितना होगा, 2.
Plus minus point two millimetre. Wire का डायमीटर पूछेगा तो आप इतना बता सकते हो वायर के डायमीटर से। क्लियर है? इस तरह से क्वेश्चन हमारा पूछा गया है। चलिए आगे चलते हैं। केरला फार्मासिस्ट 2021 पेज वन का क्वेश्चन है। क्या है पूछा गया? For the evaluation of tablet a test use to measure the amount of time required for the drug substance in the tablet to go into the solution under specific condition is known as. जी हाँ, जब हम टैबलेट का इवैल्यूएशन करते हैं तो एक ऐसा टेस्ट जो कि यूज किया जाता है ये मेजर करने के लिए कि कितना अमाउंट या कितना टाइम रिक्वायर्ड है किसी भी ड्रग सबस्टांस को सोल्यूशन, टैबलेट के ड्रग सबस्टांस को सोल्यूशन में मिलने के लिए, वो सिंपली डीजो कहलाएगा, डीटी कहलाएगा, फ्राइबिलिटी या वेट वेरिएशन। तो ये सिंपल है ना, कितना हमारा ड्रग का जो हमारा कंटेंट है, अमाउंट है, उस सोल्यूशन में मिल रहा है, घुल रहा है या जा रहा है, तो सिंपली हम क्या बोलेंगे, डिसोल्यूशन टेस्ट ही तो बोलेंगे। देखो डीजो डीटी से बहुत क्वेश्चन आता है, तो उसे हम डिसोल्यूशन टेस्ट बोलेंगे कि कितना हमारा अमाउंट, कितना परसेंट टैबलेट का, कैप्सूल का, ऑइंटमेंट का उस सोल्यूशन में डिसॉल्व हो रहा है टैबलेट का या किसी भी डोजेज फॉर्म का, तो वो हमारा डिसोल्यूशन टेस्ट कहलाएगा। क्या कहलाएगा डियर? डिसोल्यूशन टेस्ट। क्लियर है? आगे चलते हैं। अगला है Odisha staff subordinate service selection commission 2021 pharmacist का क्वेश्चन है। पूछा गया है the mechanical strength of a tablet is checked by. जी हाँ, टैबलेट कितना मजबूत है, कितनी उसकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ है, वो किसके द्वारा चेक किया जाता है? हार्डनेस टेस्टर के द्वारा, फ्राइबिलिटी टेस्टर के द्वारा, डिसइंटीग्रेटर के द्वारा, अथवा किसी भी चीज के नहीं द्वारा। तो हमारा राइट आंसर होगा हार्डनेस टेस्टर के द्वारा मैकेनिकल स्ट्रेंथ ऑफ टैबलेट को मेजर किया जाता है सदा। ठीक है, तो यहाँ पे हार्डनेस टेस्टर, अलग-अलग हमारे हार्डनेस टेस्टर हो सकते हैं। मुनसेटो टेस्टर हुआ, Strong Cop tester, Pfizer tester, Eureka tester, Schillinger tester, Vickers tester, Webster, ये सारे हमारे अलग-अलग हमारे टेस्टर होते हैं जो कि टैबलेट के अंदर हार्डनेस को टेस्ट करते हैं। कमेंट में हमारा स्ट्रेंथ केजी में देता है, फोर्स हमारा हाइड्रोलिक प्रेशर और एयर प्रेशर में अप्लाई होता है, यूरेका में हमारा ये भी केजी में देता है। अलग-अलग हमारे यहाँ पे उसके फंक्शनिंग के कमेंट यहाँ पे देख सकते हो। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन भी है केरला फार्मासी 2018 से पूछा गया है the break down of a tablet into smaller particle और ग्रेन्यूल इज नोन है। जी हाँ, टैबलेट का टूट के स्मॉलर पार्टिकल में या स्मॉलर ग्रेन्यूल में टूटना क्या कहलाएगा? डिसइंटीग्रेशन, क्रशिंग, डिसोल्यूशन, ग्रेनुलेशन। तो भैया टैबलेट बड़े फॉर्म से छोटे पार्टी में जब वो टूटेगा तो उसे हम बोलते हैं डिसइंटीग्रेट होना, यानी उस प्रक्रिया को हम क्या बोलेंगे? डिसइंटीग्रेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं dear? Disintegration will be the right answer कि भैया मैकेनिकल जब ब्रेकअप होता है स्मॉल ग्रेन्यूल्स में तो हमारा डिसइंटीग्रेशन वो वर्ड कहलाता है। क्या कहलाता है? डिसइंटीग्रेशन कहलाता है। क्लियर है? आगे चलते हैं। अगला है राजस्थान फार्मासिस्ट का क्वेश्चन 2012 का पूछा गया है। पूछा गया है hardness of tablet is measured by. जी हाँ, टैबलेट का जो हार्डनेस किस कारण से मेजर किया जाता है?
बाइंडर कंसंट्रेशन का इंक्रीमेंट करके, भैया बाइंडर का हार्डनेस से क्या लेने देना, वो तो बाइंड करेगा, या पंच ड्वेल टाइम को इंक्रीज करके, या डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट को इंक्रीज करके, या प्री कंप्रेशन के द्वारा। तो भैया हार्डनेस अगर मेजर किया जाएगा तो किस विधि के द्वारा? प्री कंप्रेशन के द्वारा। जी हाँ, प्री कंप्रेशन के द्वारा टैबलेट का हमारा एक प्रीलिमिनरी कंप्रेशन फोर्स होता है जो कि अप्लाई किया जाता है टैबलेट पे मेन कंप्रेशन से पहले, तो हमारा वो हार्डनेस टेस्ट करता है। ठीक है, क्लियर है। आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा Delhi subordinate service selection board 2019 में पूछा गया है डियर। पूछा गया है which of the following is a delayed release system. जी हाँ, इनमें से कौन सा ऐसा टैबलेट का सिस्टम होगा जो डिलेड बोले तो थोड़ी देर में रिलीज होगा, तुरंत रिलीज नहीं होगा, उसे हम शुगर कोटेड टैबलेट बोलेंगे, ओरली डिसइंटीग्रेटेड बोलेंगे, एंटरिक कोटेड या ऑल ऑफ द अबव। देखो शुगर कोटेड तो बिटर टेस्ट को मास्क करने के लिए होता है, ओरली डिसइंटीग्रेशन मतलब मुंह में ही वो डिसइंटीग्रेट हो जाता है। इंटरिक कोटिंग एक ऐसा टैबलेट है जो कि डिलेड रिलीज होता है। क्यों? क्योंकि वो स्टोमक में रिलीज ना होके स्मॉल इंटेस्टाइन में रिलीज होगा। तो डिलेड रिलीज अगर सिस्टम पूछा जाए तो सिंपली आप इंटरिक कोटेड टैबलेट बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो? इंटरिक कोटेड टैबलेट हमारा एक तरह से डिलेड रिलीज सिस्टम बोला जाता है, जबकि ये हमारा टेस्ट वगैरह को चेंज करने के लिए ओरली डिसइंटीग्रेट माउथ में हमारा बिना वाटर के ही डिसॉल्व हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। Himachal Pradesh staff selection commission 2018 में पूछा गया है कि पार्शियल और कंप्लीट रिमूव ऑफ टॉप और bottom crown of a tablet is known है। जी हाँ भैया, टैबलेट है ऊपर का या नीचे का जो क्राउन है टैबलेट के अंदर, वो अगर हट जाए, टूट जाए, रिमूव हो जाए तो उसे हम कैपिंग बोलेंगे अथवा पिकिंग बोलेंगे, स्टिकिंग बोलेंगे अथवा चिपिंग बोलेंगे। क्या बोलेंगे भैया? अभी तो हमने पहले ही क्वेश्चन में तो इसे बताया था कि अगर टॉप एंड बॉटम क्राउन का पार्शियल या कंप्लीट रिमूवल हो जाए तो उसे हम कैपिंग बोलेंगे। कैपिंग, कैपिंग है ना, क्या बोलेंगे डियर? कैपिंग बोला जाता है। जी हाँ, कैपिंग हमारा पार्शियल या कंप्लीट सेपरेशन होता है top bottom crown of tablet का। क्लियर है? लैमिनेशन दो अलग लेयर में हमारा यहाँ पे जब हमारा सेपरेट हो जाता है तो अलग-अलग यहाँ पे आप इस टेबल को जरूर नोट डाउन कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना। चलिए आगे चलते हैं। ये भी Delhi subordinate service selection board 2019 में पूछा गया है। पूछा गया है in sugar coating of tablet seal coat is done to prevent moisture penetration, to round edges, to smoothen the surface, to prevent the breakage. देखिए भैया, शुगर कोटिंग के अंदर जब सील कोट हो रहा है, सील कोट हो रहा है तो वो इसी कारण हो रहा है कि टैबलेट के कोर तक मॉइस्चर का पेनिट्रेशन ना होने पाए। तो इसका राइट आंसर होगा मॉइस्चर का पेनिट्रेशन को प्रिवेंट करने के लिए, रोकने के लिए ही हम क्या करते हैं, शुगर कोटिंग में सील कोटिंग का स्टेप करते हैं कि भैया मॉइस्चर का पेनिट्रेशन हमारे कोर तक, टैबलेट कोर तक न होने पाए। जेल और सिलेक्ट के द्वारा होता है, सील कोट या शुगर कोट बोला जाएगा। सब कोटिंग में एजेस को राउंड करने के लिए, टैबलेट का साइज बिल्डअप करने के लिए, स्मूथिंग में हमारा जो टैबलेट का सरफेस को हमारा फिलअप करने के लिए, कलरेंट वगैरह ऐड करने के लिए, कलर कोटिंग में हमारा कलर वगैरह को इंपार्ट करते हैं, पॉलिशिंग में हमारा स्मूथ सरफेस या शाइनिंग देते हैं, प्रिंटिंग में जो आपका प्रिंटिंग वगैरह होता है वो होता है। तो ये हमारे शुगर कोटिंग कोटिंग के स्टेप्स हो जाते हैं, इसको भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। क्लियर है? आगे चलते हैं। ये भी Delhi subordinate service selection board 2019 का क्वेश्चन है डियर। पूछा गया है where will enteric coated tablet release their medication. भैया जो इंटरिक कोटेड टैबलेट होता है वो अपना मेडिकेशन कहाँ रिलीज करेगा? ओशोफेगस में, स्मॉल इंटेस्टाइन में, स्टोमक में अथवा लार्ज इंटेस्टाइन में। देखिए इंटरिक कोटेड किस लिए किया जाता है कि हमारे स्टोमक के जो एसिडिक एनवायरनमेंट है वहां पे खराब ना हो, रिलीज ना हो। तो ये मेनली जाके आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में रिलीज होता है। इंटेस्टाइन में तो होता है लेकिन कौन से स्मॉल इंटेस्टाइन में, इस बात को ध्यान रखिएगा डियर। स्मॉल इंटेस्टाइन में रिलीज के लिए देखिए इंटरिक कोटेड हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन में रिलीज के लिए हमारा बनाया जाता है, हमारा खासकर एसिडिक एनवायरनमेंट से बचाने के लिए। क्लियर है? चलिए आगे है, ये भी Delhi subordinate service selection board 2019 phase two pharmacist का क्वेश्चन है। A popular technique of sugar coating is called. जी हाँ, शुगर कोटिंग की सबसे पॉपुलर टेक्निक कौन होती है? Non enteric film coating, press coating, pan coating या एंटेरिक कोटिंग? भैया एंटेरिक, एंटेरिक प्रेस, ये सब एंटेरिक से रिलेटेड है। यहाँ पे आप देखोगे एक गोल सा पैन होता होगा, ये घूमता है और यहाँ पे आपका कोट होता है, तो वही तो हमारा है ना शुगर कोटिंग का पॉपुलर टेक्निक। जी हाँ, शुगर कोटिंग का पॉपुलर टेक्निक यहाँ पे क्या है? पैन कोटिंग है। क्या है चीज? पैन कोटिंग है डियर, ठीक है। Pan coating is a popular technique of sugar coating. Clear है? चलिए यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे कुछ ऐसा पैन होता है, पैन घूमता रहता है, टैबलेट घूमते रहते हैं, कोटिंग सोल्यूशन यहाँ पे रहता रहता है और वहां पे शुगर कोट यानी फिल्म चढ़ जाती है। क्लियर है? आगे चलते हैं। यहाँ पे छत्तीसगढ़ और हेल्थ सर्विसेज यानी कि sorry central government health services Bangalore 2019 pharmacist का क्वेश्चन है। पूछा गया है which one of the following is not true about tablet are often coated. जी हाँ, कौन सा यहाँ पे ट्रू स्टेटमेंट नहीं है कि टैबलेट हमारा कोटेड है या कोट किया गया है या कोट किया जाता है, किस कारण से? टैबलेट इसलिए कोट किया जाता है कि वो बिटर टेस्ट को मास्क कर दे, यानी कि जो कड़वा टेस्ट है उसको मीठा बनाए। शुगर कोटिंग बिल्कुल ये रीजन होता है।
फ्राइबिलिटी को इंक्रीज करने के लिए टैबलेट कोटिंग होती है क्या कहीं? अगला पढ़ लेते हैं। To protect the drug external environment, ज़ाहिर सी बात है भैया ड्रग को एक्सटर्नल एनवायरनमेंट यानी मॉइस्चर वगैरह से बचाने के लिए कोटिंग होती है, बिल्कुल सही बात है। To make swallowing easier form, जी हाँ कोटिंग इसलिए होती है कि वो स्मूथ बन जाए, पॉलिश बन जाए और इजीली सॉलो किया जा सके। तो भैया इसके इसलिए भी हमारा कोटिंग होती है, इसलिए भी और इसलिए भी। लेकिन फ्राइबिलिटी को इंक्रीज करना कोटिंग का उद्देश्य कहीं होता है क्या? फ्राइबिलिटी को इंक्रीज करना कोटिंग का उद्देश्य नहीं होता। तो यहाँ पे नॉट पूछा है ना कि टैबलेट कोटिंग किससे रिलेटेड नहीं है, तो हमारा फ्राइबिलिटी को इंक्रीज करने से रिलेटेड नहीं होता। क्लियर है? यहाँ पे आप देख सकते हो भैया टेस्ट ऑर्डर कलर वगैरह को चेंज करने के लिए, मास्क करने के लिए, फिजिकल केमिकल प्रोटेक्शन देने के लिए ड्रग को, और हमारा गैस्ट्रिक एनवायरनमेंट में उसको रिलीज ना होने देने के लिए, ये सब हमारे कारण होते हैं टैबलेट को कोट करने के। क्लियर है? आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, राजस्थान फार्मासिस्ट 2012 में पूछा गया है। पूछा गया है कि choose the correct solvent for coating material. जी हाँ, कोटिंग मटेरियल के लिए करेक्ट सॉल्वेंट क्या हो सकता है? ग्लिसरीन होगा, प्रोपाइलिन ग्लाइकॉल होगा, वाटर होगा या एसीटोन होगा। देखिए कोटिंग मटेरियल की जहाँ बात आती है वहाँ पे एसीटोन डेरिवेटिव, कीटोन डेरिवेटिव, ये सब हमारे हमारे क्या होते हैं, सॉल्वेंट होते हैं कोटिंग सॉल्यूशन। कीटोन, एसीटोन में methyl isobutyl ketone, methyl amyl ketone, ये सब हमारे सॉल्वेंट होते हैं सेलुलोजिक कोटिंग के। क्लियर है? आगे चलते हैं। यह है Delhi subordinate service selection board 2019 का क्वेश्चन है डियर। क्या पूछा गया है कि टैबलेट कोटिंग डिफेक्ट इज, जी हाँ यहाँ पे टैबलेट कोटिंग डिफेक्ट कौन सा है? ऑरेंज पील इफेक्ट, हाँ जी है, स्टिकिंग, ब्रिजिंग या ऑल ऑफ the above. जी हाँ यहाँ पे सब के सब क्या है, टैबलेट के कोटिंग डिफेक्ट हैं। जी हाँ टैबलेट कोटिंग डिफेक्ट देख सकते हो, ब्लिस्टरिंग हुआ, चिपिंग हुआ, कैटरिंग हुआ, स्टिकिंग पिकिंग हुआ, blushing, colour variation, blooming, pitting, infilling, cracking, twinning, ये सब हमारे टैबलेट के कोटिंग डिफेक्ट होते हैं। क्या होते हैं? कोटिंग डिफेक्ट। क्लियर है? आगे चलते हैं। अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन फार्मासिस्ट 2022 का क्वेश्चन है। पूछा गया है unless otherwise stated in the individual monograph of pharmacopoeia, first the dissolution is carried out in the disintegration test for enteric coated tablet in 0.1 molar HCl, phosphate buffer या वाटर या 0.1 M H two S O four. देखिए भैया, जो आपका टैबलेट का फार्माकोपिया के मोनोग्राफ में टैबलेट का पहली बार जब हमारा डिसोल्यूशन वगैरह हुआ, डिसइंटीग्रेशन हुआ, तो किस सोल्यूशन में हुआ, किस सोल्यूशन में हुआ? 0.1 मोलर HCl में, फॉस्फेट बफर में, वाटर में या H2SO4 में? तो भैया जाहिर सी बात है HCl, 0.1 molar HCl में हमारा हुआ है फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग। 0.1 मोलर HCl में हम उस इन्वायरमेंट को देते हैं जो हमारे गैस्ट्रिक इन्वायरमेंट होता है, ताकि डिसोल्यूशन डिसइंटीग्रेशन वहां पे देखा जा सके। क्लियर है डियर? चलिए आगे चलते हैं।
केरला फार्मेसी 2020 के पूछा गया है। पूछा गया है which among the following material is use for the enteric coated of tablet. जी हाँ, ऐसा कौन सा मटेरियल है जो कि टैबलेट की इंटरिक कोटिंग में यूज किया जाता है? देखिए भैया, इंटरिक कोटिंग में हमेशा जो थैलेट डेरिवेटिव होते हैं, है ना, तो यहाँ पे सेलुलोज एस्टर थैलेट होगा या एचपीएमसी, मेथिल एथिल सेलुलोज या पॉलीएथिलीन ग्लाइकोज, ग्लाइकोल्स। तो भैया हमने बताया ना जो थैलेट डेरिवेटिव होता है, जी हाँ, सेलुलोज एसीटेट थैलेट डेरिवेटिव, ये सब हमारे mainly enteric coating of tablet में यूज किए जाते हैं। किसमें? इंटरिक कोटिंग में, जो सेलुलोज एसिड थैलेट हुआ, डाई एथिल थैलेट हुआ, एचपीएमसी हमारा थैलेट, यहाँ पे थैलेट जरूर रहेगा, है ना, थैलेट वाले हमारे कोटिंग यानी इंटरिक कोटिंग में यूज किए जाते हैं। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? The tablet hardness strength can be measured by. जी हाँ, टैबलेट का जो हार्डनेस है, टैबलेट का जो मैकेनिकल स्ट्रेंथ है, वो किसके द्वारा मेजर किया जाता है? मोनसेंटो टेस्टर के द्वारा। जी हाँ, स्ट्रॉन्ग कॉब, फाइजर, ये तीनों के तीनों हार्डनेस को टेस्ट करते हैं, यानी कि ऑल ऑफ the above यहाँ पे स्टेटमेंट राइट होने वाला है। जी हाँ, all of the above will be the right answer for the measure the strength of the hardness. ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो मोनसेंटो, स्ट्रॉन्ग कॉब, फाइजर, इरेका, सिडलिंग, विकर, ये सब के सब हमारे हार्डनेस को टेस्ट करते हैं। क्लियर है? दो जॉ के बीच में प्लेस करते हैं, प्रेशर लगाते हैं, है ना। आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है inadequate spreading of coating solution on tablet core before drying causes. जी हाँ, अगर इनएडिक्वेट स्प्रेडिंग हो रहा है कोटिंग सोल्यूशन का कहाँ पे, टैबलेट कोर में ड्राइंग के पहले, तो वो क्या कहलाएगा? ब्लिस्टरिंग कहलाएगा, डल फिल्म कहलाएगा, ऑरेंज पील इफेक्ट या क्रैकिंग। तो भैया जब हमारा टैबलेट के कोटिंग सोल्यूशन का टैबलेट कोर पे इनएडिक्वेट स्प्रेडिंग होगा तो उसे हम हमेशा ऑरेंज पील इफेक्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं डियर? ऑरेंज पील इफेक्ट होता है इनएडिक्वेट स्प्रेडिंग कोटिंग सोल्यूशन का। ठीक है, ऑरेंज पील इफेक्ट कहलाएगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन क्या है? हेजिंग और dull film defect is also known as. जी हाँ, जो हेजिंग डिफेक्ट है, डल फिल्म डिफेक्ट है, उसे हम क्या कहते हैं? ब्लूम बोलेंगे, सब कोटिंग बोलेंगे, कैस्टर ऑयल या पॉलिशिंग। तो भैया डल फिल्म मतलब जो टैबलेट का जो सरफेस होता है वो डल हो जाता है, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन कलर का नहीं होता, तो उसे हम क्या बोलेंगे? मेनली ब्लूम बोलेंगे। क्या बोलते हैं? हेजिंग या डल फिल्म को हम मेनली ब्लूम बोलते हैं। जब हाई प्रोसेसिंग टेम्परेचर होता है उस कारण से हो सकता है, सेलुलोज पॉलीमर यूज किया जाता है तब हो सकता है। कुछ इस तरीके से फिल्म हमारी डल दिखने लगती है। क्लियर है? आगे आगे है product separate into horizontal layer is called है। जी हाँ, अगर भैया टैबलेट हॉरिजेंटल लेयर में सेपरेट हो जा रहा है, ऐसे नहीं हॉरिजेंटल लेयर में, तो उसे हम कैपिंग, पिकिंग, लेमिनेशन या स्टिकिंग बोलेंगे। तो सिंपल सा बात भैया हमने बता दिया, दो तीन क्वेश्चन आया ही है। हॉरिजेंटल लेयर में दो डिस्टिंक्ट लेयर में सेपरेशन हो रहा है तो उसे हम लेमिनेशन बोलेंगे। क्या बोलेंगे डियर? लेमिनेशन। कुछ इस प्रकार से हमारा सेपरेट होता है हॉरिजॉन्टल लेयर में, लेमिनेशन बोलते हैं, ठीक है। चलिए कॉजेज क्या है, क्या रेमेडीज है, उससे भी क्वेश्चन आ सकता है, इसको आप नोट डाउन कर लेना। चलिए आगे चलते हैं। Final step in sugar coating process and carried out to impart a shiny distinctive appearance to tablet is called है। जी हाँ, शुगर कोटिंग में अलग-अलग हमारे स्टेप होते हैं, सब कोटिंग, सीलिंग, पॉलिशिंग। तो जो ऐसा final step sugar coating process का जो कि टैबलेट पे हमारा शाइनी अपीयरेंस यानी चमकदार पॉलिशिंग अपीयरेंस को इंपार्ट करता है, उसे हम क्या बोलेंगे? स्मूथिंग बोलेंगे, कलर कोटिंग बोलेंगे, पॉलिशिंग बोलेंगे, प्रिंटिंग बोलेंगे। भैया जहां पे शाइनी अपीयरेंस आता है उसे हम मेनली पॉलिशिंग बोलेंगे। क्या बोलेंगे dear? Polishing is the right answer. जी हाँ, पॉलिशिंग हमारा फाइनल स्टेप होता है शुगर कोटिंग में, जो कि हमारा शाइनी डिस्टिंक्टिव अपीयरेंस को इंपार्ट करता है टैबलेट पे। क्लियर है, ये हमारा राइट हो गया। फिर आगे चलते हैं, अगला question, high viscosity of coating solution in tablet which type of defect occur. जी हाँ, अगर high viscosity of coating solution है टैबलेट में तो किस प्रकार का टैबलेट डिफेक्ट होगा? टैबलेट में रफनेस आएगी, उसमें ब्रिजिंग होगा, पीलिंग में, या ऑरेंज पील इफेक्ट बोला जाएगा। देखो अगर विस्कोसिटी यानी कि कोटिंग सॉल्यूशन की विस्कोसिटी ज्यादा है तो मेनली टैबलेट में ब्रिजिंग होता है। क्या होता है डियर? ब्रिजिंग होता है। जी हाँ, ब्रिजिंग क्या होता है? जब इसका कारण यही होता है कि हाई विस्कोसिटी कोटिंग सॉल्यूशन का है तो कोटिंग मटेरियल हमारे लोगो वगैरह पे फिल हो जाते हैं, ब्रिज बना लेते हैं, तो उसे हम ब्रिजिंग बोलेंगे। क्यों? क्योंकि कोटिंग सॉल्यूशन की विस्कोसिटी बहुत ही यहाँ पे ज्यादा होने लग रही है। क्लियर है? अगला है हेजिंग क्या है भैया? हेजिंग डल फिल्म ब्लूम क्या है? लोकल डिटैचमेंट होगा, coating become dull immediately, film crack across the crown of tablet, या coating material remove on large flake. भैया हेजिंग को हम डल बोलते हैं, यानी कि कोटिंग हमारा क्या हो जाता है, इमीडिएटली डल हो जाता है, उसका कलर वगैरह डल होने लगता है, तो हमारा डल इमीडिएटली हमारा राइट होगा। यहाँ पे ऑप्शन बी राइट होगा कि भैया हेजिंग हमारा डलिंग यानी कि डल हो जाता है, कोटिंग हमारा डल हो जाता है। यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा रखने का, ह्यूमिडिटी ज़्यादा रखने का होता है। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या होने वाला है डियर? पूछा गया है कि colour quantification of tablet is determined by except one. जी हाँ, यहाँ पे तीन विधि के द्वारा टैबलेट के अंदर कलर क्वांटिफिकेशन को डिटरमाइन किया जाता है, एक एक्सेप्शन है। देखिए रिफ्लेक्टेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी द्वारा कलर कॉम्पिटेंस किया जाता है, ट्रिस्टिमुलस क्लोरोमेट्री के द्वारा भी किया जाता है और माइक्रो रिफ्लेक्टेंस फोटोमेट्री के द्वारा भी किया जाता है, लेकिन परंतु एचपीएलसी के द्वारा हमारा नहीं किया जाता। तो एक्सेप्शन पूछा है तो एक्सेप्शन हमारा एचपीएलसी एक्सेप्शन हो जाएगा कलर क्वांटिफिकेशन के केस में। ठीक है डियर, यहाँ पे आप रिफ्लेक्टेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी भी देख सकते हो, ट्रिस्टिमुलस क्लोरोमेट्री, माइक्रो रिफ्लेक्टेंस फोटोमेट्री, सब का सब हमारा कलर क्वांटिफिकेशन डिटरमाइन करता है। चलिए अगला है use to measure the surface hardness by Eureka tester, Vickers, Fischer tester, Monsanto. भैया टैबलेट के सरफेस की हार्डनेस को मेजर करने के लिए कोई इस प्रकार का कौन सा टेस्टर यूज किया जाता है?
तो भैया राइट आंसर होगा विकर। विकर टेस्टर हमारा सरफेस हार्डनेस को मेजर करने के लिए किया जाता है, विकर। यहाँ पे आपका विकर राइज होगा, ठीक है। अलग अलग टेस्टर का अलग अलग कमेंट यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, in tablet friability testing the drum is rotated 50 time, 200 time, 100 time या 70। भैया जो टैबलेट फ्राइबिलिटी टेस्टर में जो हमारा रोटेशन होता है ना 25 इंटू फोर सेट में, तो यानी 100 टाइम्स होता है। कितना होता है? 100 टाइम हमारा होता है ना, ड्रम रोटेट करता है। कितने टाइम? यहाँ पे 100 राइट होगा कि भैया 100 टाइम यहाँ पे देख सकते हो, है ना, 100 टाइम, ठीक है। तब हमारा यहाँ से आप फॉर्मूला लगा के कितना परसेंटेज फ्राइबिलिटी अकर होती है, ठीक है। आगे अगला है disintegration time of sugar tablet, यानी sugar coated. Sugar coated tablet है तो उसको टूटने में कितना समय लगेगा? एक घंटा, पचास मिनट, सत्तर मिनट, तीस मिनट। तो भैया राइट आंसर होगा शुगर कोटिंग के लिए आपका सिंपली एक घंटा यानी कि साठ मिनट टाइमिंग लगता है। कितना लगता है? साठ मिनट। आप यहाँ पे आप देख सकते हो, एक्सप्लेनेशन भी आगे आ जाएगा, ठीक है। चलिए जी हाँ, कितना होगा? साठ मिनट, ठीक है, कितना? साठ मिनट। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है in the process of sugar coating to prevent moisture penetration into the tablet core which of the following step is prepared. अभी तो बताया था कि शुगर कोटिंग के दौरान टैबलेट कोर के अंदर मॉइस्चर पेनिट्रेशन को रोकने के लिए कौन सा स्टेप होगा? Seal coating, sub coating, syrup coating, polishing. तो भैया राइट आंसर यही होगा, सील कोटिंग। क्या करते हैं? सीलिंग या सील कोटिंग ही तो होता है जो मॉइस्चर का पेनिट्रेशन टैबलेट कोर तक प्रिवेंट करता है, रोकने का काम करता है। क्या होगा? सील कोटिंग कहलाया जाएगा। सील कोटिंग और सब कोटिंग क्या होता है? एजेस को राउंड करता है, टैबलेट के साइज को बिल्डअप करता है। सिरप कोटिंग हमारा इंपरफेक्शन यानी डिजायर्ड कलर को हमारा इंपार्ट करता है और यहाँ डिजायर लस्टर यानी शाइनिंग होता है। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है select the equation that give the rate of drug dissolution from a tablet. जी हाँ, टैबलेट से जो ड्रग का डिसोल्यूशन होता है उसके रेट को किसने बताया, किस इक्वेशन के द्वारा बताया गया है? फिक्स लॉ के द्वारा, हेंडरसन हैसलबाक इक्वेशन के द्वारा, नॉइजी विटनी इक्वेशन के द्वारा या मिकेलिस मेंटन इक्वेशन के द्वारा। तो भैया हमने हमेशा जाना है रेट ऑफ ड्रग डिसोल्यूशन हमेशा नॉइजी विटनी इक्वेशन के द्वारा बताया जाता है। किसके द्वारा? नॉइजी विटनी इक्वेशन के द्वारा रेट ऑफ ड्रग डिसोल्यूशन, ये हमारा उसका इक्वेशन है, ठीक है, पैरामीटर के हिसाब से, ठीक है। Rate of drug diffusion Noisy, rate of drug diffusion Fick's law, Henderson Hasselbalch pH and pK और Michaelis Menten enzymatic rate distribution, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला पूछा है dissolution apparatus four as per USP, as per USP type four dissolution apparatus क्या बोला जाता है? Flow through cell, paddle, basket या रेसिप्रोकेटिंग सिलेंडर। भैया basket type one, paddle type two, reciprocating cylinder type three और टाइप फोर हमारा क्या होगा? Flow through cell, option one लगा दे, यानी फ्लो थ्रू सेल राइट होगा। यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हो rotating basket type one, type two paddle, reciprocating cylinder type three, type five paddle over disc, type six rotating cylinder और रेसिप्रोकेटिंग होल्डर होगा टाइप सेवन। क्लियर है? आगे चलते हैं। अगला है suppose after weighting of ten tablet the average weight of the tablet come to 250 mg, then what will be the maximum percentage difference will be allowed? भैया अगर 10 टैबलेट को आप वेट कर रहे हो और एवरेज वेट 250 mg आ रहा है तो परसेंटेज वेट वेरिएशन कितना अलाउड होगा? 10%, साढ़े सात परसेंट, पाँच परसेंट या ढाई परसेंट? भैया अलग अलग बीपी यूएसपी के अकॉर्डिंग, तो भैया यहाँ पे अगर 250 यानी जीरो से अस्सी एम जी है तो 10% होगा और 80 से 250 है तो आपका साढ़े सात होगा और 250 से ऊपर आपका 5%। ठीक है, तो आप देख सकते हो 250 है ना, 85 से 250 के बीच में साढ़े सात, पचासी से कम है 10% और 250 से ज़्यादा 5%। आईपी के अकॉर्डिंग, यूएसपी के अकॉर्डिंग ये हमारा याद कर लेना, ठीक है, जैसे आपको पूछे। ठीक, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है a tablet ability to resist abrasion during the handling is indicated by its disintegration time, friability index, compressibility index, Hausner ratio. भैया टैबलेट का उसके हैंडलिंग के दौरान, पैकेजिंग के दौरान, ट्रांसपोर्टेशन के दौरान जो क्षरण हो रहा है, एब्रेजन हो रहा है, उसे हम फ्राइबिलिटी तो बोलेंगे, क्या बोलेंगे? फ्राइबिलिटी इंडेक्स के द्वारा इंडिकेट किया जाता है। किसके द्वारा? फ्राइबिलिटी इंडेक्स के द्वारा। हैंडलिंग, शिपिंग, पैकेजिंग का दौरान जो एब्रेजन को हमारा विथ स्टैंड करे। क्लियर है? आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है when the edges of the tablet break during the press process or during the handling and coating, the defect is known as। जी हाँ, टैबलेट में जब एजेस वगैरह ब्रेक हो रहा है हैंडलिंग के दौरान, प्रोसेसिंग के दौरान, तो उसे हम क्या बोलेंगे? कैपिंग, लेमिनेशन, चिपिंग या क्रैकिंग। भैया यहाँ पे एजेस की जब बात आती है तो चिपिंग बोला जाएगा। कैपिंग तो हमारा ऊपर लेयर वाला होगा, लेमिनेशन दो लेयर में सेपरेशन होगा, क्रैकिंग क्रैक हो जाता है। तो यहाँ पे चिपिंग में हमारा क्या होता है? चिपिंग में आप देख सकते हो कि टैबलेट शार्प एजेस रखता है कि कब होता है, क्या कॉजेज है कि जब हमारा edge of tablet break down होता है प्रोसेसिंग के दौरान तो चिपिंग होता है। क्या होता है? चिपिंग। क्लियर है? अगला question, seal coating is applied. जी हाँ, सील कोटिंग अप्लाइड किया जाता है टैबलेट के साइज को बिल्डअप करने के लिए या मॉइस्चर पेनिट्रेशन, टैबलेट कोर तक मॉइस्चर को रोकने के लिए, या एज गो राउंड या ना ना। भैया सील तो हमेशा हमने बताया था ना कि जो मॉइस्चर होगा उसको पेनिट्रेट नहीं होने देता टैबलेट के कोर तक, तो हमारा ऑप्शन बी राइट होगा कि सील कोटिंग हमारा तब अप्लाई किया जाता है कि यहाँ पे वाटर का पेनिट्रेशन रोका जा सके टैबलेट कोर तक। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या होने वाला है, the hardness range of tablet is usually. जी हाँ, टैबलेट का हार्डनेस रेंज कितना होना चाहिए, कितना किलो वजन तक वो हमारा स्ट्रेंथ विथ स्टैंड करेगा? एक से दो किलो, पॉइंट फाइव से आधा से एक किलो, तीन से सात या नन तो मेनली देखो यहाँ पे राइट होगा आपका तीन से सात। जी हाँ, टैबलेट का हार्डनेस रेंज मेनली आपका देख सकते हो नॉर्मली चार से आठ होता है, दस भी हो सकता है, अलग अलग के लिए तीन के जी भी हो सकता है जो सस्टेन रिलीज होते हैं, जो हार्डर होते हैं दस से बीस, तो मेनली आपका तीन से सात यहाँ पे एवरेज कह सकते हो राइट हो जाएगा। क्लियर है? आगे चलते हैं। अगला है poorly manufactured tablet may have small pin holes on the surface, this is called. जो पुअरली मैन्युफैक्चर्ड टैबलेट हैं वो हमारे टैबलेट के सरफेस पे स्मॉल पिन होल्स उसमें होता है, तो उसे हम क्या बोलेंगे? मॉटलिंग, पिकिंग, लीचिंग, क्रैकिंग। भैया स्मॉल पिन होल्स जो होगा उसे हम पिकिंग बोलेंगे। क्या बोलेंगे डियर? पिकिंग बोलेंगे। क्या बोलेंगे? पिकिंग हमारा हमारा तब होता है जब हमारा स्मॉल पिन होल्स होता है टैबलेट सरफेस पे। क्लियर है? आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है disintegration rate can be increased by. जी हाँ, जो डिसइंटीग्रेशन रेट होता है वो इंक्रीज हो सकता है by increasing binder concentration, by increasing flavour concentration, by increasing disintegrant concentration या अलग। भैया डिसइंटीग्रेशन रेट हमारा जब डिसइंटीग्रेंट ज्यादा ज्यादा ऐड करोगे, यानी कि by increasing disintegrant concentration is known as, यानी डिसइंटीग्रेशन रेट तब हमारा बढ़ जाता है। ठीक है, तो हमारा बढ़ जाता है। आगे देखो, अगला क्वेश्चन है ओपा स्प्रे क्या है? ओपा स्प्रे देखिए अलग अलग था ना, एक ओपा लेक्स होता था जो opacant colour concentrate sugar concentrate के लिए होता है, sugar coating. Opa spray opacant colour concentrate film coating और Opadry complete film coating के लिए होता है। तो यहाँ पे ओपा स्प्रे क्या होता है? ओपेकेंट कलर कंसंट्रेट होता है फिल्म कोटिंग के लिए। यहाँ पे आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। ये ओपा ड्राई बोला जाएगा, ये ओपा लेक्स बोला जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो ओपालेक्स ओपेकेंट कलर कंसंट्रेशन है पारदर्शी शुगर कोटिंग, ओपा स्प्रे हमारा फिल्म कोटिंग, ये हमारा कंप्लीट फिल्म कोटिंग कंसंट्रेट हुआ। क्लियर? आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आइडेंटिफाई द मिसमैच पेयर। जी हाँ, मिसमैच पेयर को यहाँ पे आइडेंटिफाई करो। Flow through cell type four होगा, बिल्कुल टाइप फोर होता है। रेसिप्रोकेटिंग सिलेंडर टाइप थ्री होता है, बिल्कुल। पैडल ओवर डिस्क हमारा टाइप फाइव, जी हाँ, और रेसिप्रोकेटिंग होल्डर टाइप सिक्स होगा, नहीं टाइप सेवन होता है, टाइप सेवन होगा रेसिप्रोकेटिंग होल्डर। तो यहाँ पे मिसमैच पेयर तो यही तो हुआ ना, यहाँ पे आप देख सकते हो रेसिप्रोकेटिंग होल्डर टाइप सेवन हो गया, जबकि टाइप सिक्स हमारा रोटेटिंग सिलेंडर बोला जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है when granules are tested for angle of repose a high angle of repose is obtained, this indicate. जी हाँ, जब हमारा ग्रेन्यूल टेस्ट किया जा रहा है, एंगल ऑफ रिपोज निकाला जा रहा है, अगर एंगल ऑफ रिपोज ग्रेन्यूल का बहुत ज्यादा है, बहुत हाई है, है ना, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो ग्रेन्यूल हमारा स्मूथ सरफेसेस है या हाई पोरोसिटी होता है ग्रेन्यूल में, या रफ सरफेस होगा या बोथ एंड भी। भैया जितना ज्यादा एंगल ऑफ रिपोज होगा यानी कि उतना ज्यादा रफ सरफेस होता है ग्रेन्यूल का। जी हाँ, rough surface very very poor, यानी कि मोर देन, अगर जितना एंगल ऑफ रिपोज ज्यादा होगा यानी कि रफर होगा, मोर इरेगुलर होगा अगर हायर एंगल ऑफ रिपोज है। क्लियर है? ठीक है, आगे चलते हैं।
अगला question, temperature range of disintegration test, सैंतीस दशमलव प्लस माइनस दो डिग्री सेल्सियस, सैंतीस दशमलव प्लस माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस, सैंतीस प्लस माइनस पॉइंट फाइव या चालीस प्लस माइनस टू। तो भैया डीटी टेस्ट में जो आपका टेम्परेचर रेंज होना चाहिए सैंतीस plus minus two degree Celsius, कितना? सैंतीस plus minus two degree Celsius हमारा यहाँ पे आप देख सकते हो टेम्परेचर रेंज होना चाहिए। ठीक है डियर, आगे चलते हैं। अगला question, which is a defect of coated tablet. जी हाँ, कोटेड टैबलेट का डिफेक्ट यहाँ पे क्या है? कैपिंग, मॉटलिंग, स्टिकिंग या ब्लिस्टरिंग। भैया कोटेड टैबलेट में आपका ब्लिस्टरिंग होगा, बाकी ये सब तो नॉर्मल डिफेक्ट है, है ना। कोटेड टैबलेट में ब्लिस्टरिंग हमारा क्या है, डिफेक्ट हो गया। रैपिड इवेपोरेशन होता है सॉल्वेंट का कोर्स से, है ना, ये हमारा कोटेड डिफेक्ट, तो तभी हम शुगर कोटिंग करते थे। क्लियर है? आगे, in tablet hydroxy propyl methyl cellulose यानी एचपीएमसी हमारा यूज किया जाता है as a diluent, as a film former, as a disintegrant या बाइंडर। भैया एचपीएमसी हमेशा एज अ फिल्म फॉर्मर की तरह यूज होता है टैबलेट के प्रिपरेशन में, यानी कि as a film former, non enteric, यानी HPMC, hydroxy propyl cellulose, povidone, ये सारे फिल्म फॉर्मर इंटरिक, नॉन इंटरिक में लिए। क्लियर है? आगे चलते हैं। Identify the incorrect match, incorrect match को आइडेंटिफाई करो कि ब्लिस्टरिंग का कॉज क्या होता है, क्योंकि भैया रैपिड इवेपोरेशन हो जाता है सॉल्वेंट का कोर से, उसे ब्लिस्टरिंग बोलेंगे, बिल्कुल बोलेंगे। क्रैकिंग में क्या होता है, एक्सेस रेजिडुअल मॉइस्चर हो जाता है प्रोसेसिंग के दौरान, बिल्कुल सही है। ब्रीजिंग में हाई कंसंट्रेशन ऑफ प्लास्टिसाइजर होगा और हेजिंग में high temperature humidity. Incorrect match पूछा है तो इनकरेक्ट आपका ब्रीजिंग वाला होगा। यहाँ पे हाई कंसंट्रेशन नहीं होगा, लो कंसंट्रेशन प्लास्टिसाइजर को होता है, इसीलिए ब्रीजिंग होती है। तो इनकरेक्ट मैच यहाँ पे आप देख सकते हो, लो कंसंट्रेशन होना चाहिए, बाकी ये सब तो हमारा कॉजेज सही है। क्लियर है? चलिए अगला है आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट, यहाँ पे भी इनकरेक्ट मैच आइडेंटिफाई करो कि टाइटेनियम डाइऑक्साइड ओपेकेंट एक्सटेंडर है, बिल्कुल सही बात है। सेलेक्ट सील कोटिंग में होता है, कार्नोबा वैक्स पॉलिशिंग में होता है, और जीन, जीन भी हमारा सील कोटिंग में होता है, सब कोटिंग में नहीं होगा। तो इनकरेक्ट तो आपका बी हुआ ना, जीन हमारा सील कोटिंग में होगा। देखो सेलेक्ट जीन हमारा ये सब हमारे सील कोटिंग के दौरान होता है, सीलिंग यानी शुगर कोटिंग में सीलिंग के दौरान, है ना। तो ये हो गया। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, the process when polymer are applied out of aqueous media at high processing temperature is known है। जी हाँ, ऐसा प्रोसेस जब पॉलीमर हमारे अप्लाई किए जाते हैं एक्वस मीडिया पे हाई प्रोसेसिंग टेम्परेचर पे, तो उसे हम डलिंग बोलेंगे, ब्लिस्टरिंग बोलेंगे, क्रैकिंग या ब्रिजिंग। भैया तो उसका राइट आंसर होगा आपका डलिंग। डलिंग, हेजिंग, ये सब हमारा हाई टेम्परेचर रेंज पे हमारा होता है ना पॉलीमर हमारा, तो हमारा डलिंग कहलाएगा। ठीक है, क्या कहलाएगा? डलिंग कहलाएगा। क्लियर है? चलिए ये थे आपके डियर टैबलेट पार्ट टू। जी हाँ, टैबलेट से बहुत क्वेश्चन आते हैं आपके PHARMACIST EXAM में, तो उस हिसाब से इसको देखते हुए आप लोग इसे ज़रूर अटेम्प्ट कीजिएगा। एक बार समझ में नहीं आया होगा तो फिर से रिवाइज कीजिए, प्रैक्टिस करते रहिएगा। और भी बचे हुए Ceutics के जितने भी सब्जेक्ट हैं उसको भी एक बार ज़रूर विजिट कीजिएगा, देखिएगा, ताकि आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। उम्मीद होगी आज का सेशन, आज का लाइव सेशन आपके लिए हेल्पफुल होगा डियर, है ना। ऐसे ही सारा आप लोग पिछला सीरीज भी जरूर देखिएगा, प्लेलिस्ट में जाके विजिट कर लीजिएगा। चलिए अब मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले Ceutics के टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much dear, all the very best, have a good day.